हर झंडा कुछ कहता है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर विद्यालय में तिरंगा फहराया गया। केशिवा की आँखों में अपने देश के झंडे के प्रति सम्मान झलक रहा और कुछ प्रश्न भी उसके मस्तिष्क में तैर रहे थे। आखिर झंडा होता क्या है? ये क्यों मनाए जाते हैं? इन्हीं सवालों के बारे में सोचते हुए केशिवा घर आ गई। हाथ मुँह धोकर फ्रिज से सैंडविच, जूस उठाया और सीधे अपने कमरे में जाकर कंप्यूटर खोल लिया। सर्च इंजन पर फ्लैग लिखते ही जानकारी का खजाना उसकी आँखों के सामने था। वह पढ़ने लगी। झंडों की दुनिया अनोखी है। ये केवल कपड़े का एक टुकड़ा भर नहीं है, बल्कि विभिन्न देशों, संस्थाओं, सेनाओं के प्रतीक हैं। पुराने समय में झंडे वृक्षों की छाल या जानवरों की खाल आदि से बनाए जाते थे, ताकि इन्हें आसानी से लाया ले जाया जा सके। कपड़े के आविष्कार के बाद झंडे कपड़े पर ही बनाए जाने लगे। हर झंडे का एक विशेष और निश्चित अर्थ होता है। कारों की दौड़ में काले और सफ़ेद चेक वाले झंडों का अर्थ है कि कार दौड़ अब समाप्त हो गई है। ओलंपिक खेलों के झंडों पर बने छल्ले पाँच महाद्वीपों के प्रतीक हैं। इन छल्लों की यह श्रृंखला इन महाद्वीपों की एकता का प्रतीक है। विश्व प्रसिद्ध संस्थाओं यूएनओ, रेड क्रॉस और स्काउट्स आदि के भी अपने झंडे हैं, जो इनके उद्देश्यों की जानकारी देते हैं। कुछ झंडे एक ही रंग के होते हैं, जैसे सफ़ेद, लाल, काला या पीला। सफ़ेद झंडे का अर्थ है संधि या समर्पण। चीन में सफ़ेद रंग को शोक का प्रतीक माना जाता है। लाल रंग खतरे का प्रतीक है। इसके विपरीत हरे रंग के झंडे का अर्थ है सब ठीक ठाक और सुरक्षित है। पीला रंग गंदगी और महामारी का प्रतीक है। काले रंग का झंडा शोक, मृत्यु या विरोध का संकेत देता है। जब किसी राष्ट्र के किसी जाने माने नेता या विशेष व्यक्ति का निधन हो जाता है तो राष्ट्र अपना राष्ट्रीय ध्वज झुकाकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करता है। जब किसी जहाज़ पर झंडे को काले रंग की गेंद के नीचे दिखाया जाए तो इसका मतलब है कि वह जहाज़ संकट में है। किसी भी देश का राष्ट्रीय ध्वज उस देश के सम्मान का प्रतीक होता है। वह उस देश के सांस्कृतिक मूल्यों, इतिहास और दर्शन को बताता है। झंडों की दुनिया में खोई केशिवा ने मुस्कराते हुए सैंडविच उठा लिया।